Hello students, today we discuss a new topic, learning as meaning making, जिसका अर्थ होता है सीखने का प्रणाली को अर्थपूर्ण बनाना या अर्थ बनाने के रूप में सीखना। इसके बारे में आज संपूर्ण डिस्कशन करेंगे। How to create meaningful learning in the classroom. कक्षा में एक अर्थपूर्ण शिक्षा कैसे बनाया जाए या कैसे बनाएंगे। We talk about what the mission of the school, when should be most people agree that it should be to pass on knowledge, beliefs, customs and values. जब हम इस बारे में बात करते हैं कि किसी स्कूल या मिशन क्या होना चाहिए और कैसे होना चाहिए, तो ज़्यादातर लोग इस बात से सहमत होते हैं कि यह विशेष रूप में ज्ञान, विश्वास, वेशभूषा और मानविक मूल्यबोध पर होना चाहिए। एक्चुअली कोई स्कूल हो, कोई इंस्टीट्यूशन हो, उसमें शिक्षण अधिगम प्रणाली इसके ऊपर फोकस किया जाता है, ज्ञान दिया जाता है और उसमें विश्वास होना चाहिए, वेशभूषा कैसे आप अपना बिहेवियर में कैसे आप उसको मॉडिफाई कर पाएंगे और अपना ये जीवन का मतलब चारित्रिक मूल्यबोध पर कितना काम आता है, इसके ऊपर में डिस्कशन किया जाता है और इस इसी विषय ऊपर में ज़्यादा फोकस किया जाता है। The school's mission is to prepare its student for life within a society. सामाजिक प्राणी के हिसाब में हिसाब से शिक्षा का मिशन होना चाहिए, लक्ष्य होना चाहिए व्यक्ति को एक सामाजिक प्राणी के रूप में बनाया जा सके, भविष्य में समाज में रहे और आसपास में लोगों के साथ में उसका अच्छा व्यवहार बना रहे और समाज के लिए अपना त्याग और परित्याग का भावना उनमें मन में बना रहे। However, if this is the case, why is most of the knowledge taught in an isolated manner and out of context? यहाँ पर बहुत सारा क्वेश्चन होता है। अगर शिक्षण का प्रणाली को अर्थपूर्ण बनाना है तो यहाँ पे बहुत सारा क्वेश्चन या सवाल उठता है। पहला सवाल होता है जैसे अधिकांश ज्ञान को अलग थलग और संदर्भ से बाहर क्यों सिखाया जाता है। ये भी एक्चुअली बहुत सारा बुकिश नॉलेज है, बुक में बहुत सारा थियोरेटिकल नॉलेज है, लेकिन वो प्रैक्टिकल नॉलेज पर या जीवन के ऊपर में ज़्यादा प्रभाव नहीं डालता है और वो डिग्री बेस्ड होता है कि जैसे पढ़ाई लिखाई करके पास किया जाए और डिग्री ले लिया जाए। How can we expect our students to be prepared for life in society if they are not able to understand? अगर हम समझने में सक्षम नहीं हैं तो हम अपने छात्रों से सामाजिक जीवन के लिए तैयार होने की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? अगर एक टीचर के पास वो क्वालिटी नहीं है, प्रॉपरली नॉलेज नहीं है, हाँ, मैनर नहीं है, रेस्पेक्ट नहीं है, दूसरों को कैसे व्यवहार किया जाए वो नहीं है, वो क्वालिफिकेशन नहीं है, तो फिर वो बच्चे को कैसे सिखाएंगे और बच्चों से क्या उम्मीद रखेंगे जब बच्चों भी आगे चलकर एक तो अच्छा शिक्षक बने और समाज के लिए कुछ कर सके। ये संभव नहीं है। अगर जिसको सिखाया जाता है, अगर उसका टीचर अगर ठीक नहीं होंगे तो स्टूडेंट को सिखाना बहुत डिफ़िकल्ट होता है। What the purpose of the knowledge is not how to apply that to their daily life. ज्ञान का उद्देश्य, ज्ञान का उद्देश्य क्या है और इसे अपने दैनिक जीवन में कैसे लागू किया जाए, मतलब कैसे उसका उद्देश्य क्या होना चाहिए, ये मेन फोकस होना चाहिए। जो शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए और वो लाइफ में स्टूडेंट, छात्र अपने जीवन में उसको कैसे अप्लाई करे। लेकिन एक्चुअली शिक्षा का महत्व होना चाहिए जो कि उसको एक तो अच्छा इंसान बनाने के साथ समाज के लिए और देश के लिए खुद का बलिदान देने का और अपना भावना और अपना कर्तव्य का बलिदान देने के लिए सक्षम होना चाहिए। ये भावना उनमें जागृत करने के लिए शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। When we learn, we associate meanings to the things around us, and the meaning may be different in each cultural environment. जब हम सीखते हैं तो हम अर्थ को अपने आसपास के चीज़ों से जोड़ते हैं और प्रत्येक सांस्कृतिक परिवेश में इसका अर्थ भिन्न हो सकते हैं। जैसे बताया जाता है हर कल्चर का, इंडिया में बहुत सारा कल्चर का लोग वास करते हैं, हर कल्चर का अलग अलग शिक्षा नीति, शिक्षा प्रणाली और शिक्षा का उद्देश्य होता है। जैसे आंध्रा में हम लोग बच्चों को पढ़ाते हैं, वहाँ पर अगर जो वर्ड होता है उसको अगर तेलुगु में बुलाया जाता है तो वो अगर बिहार आ जाते हैं या यूपी तरफ आते हैं, दिल्ली आ जाते हैं, तो वो लैंग्वेज उनमें काम नहीं आता है, उस लैंग्वेज का व्यवहार इसमें कोई समझ नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर जैसे एक तो लैंग्वेज होता है, पेड़ होता है, तो उसको हम लोग हिंदी में अगर पेड़ बोलते हैं, इंग्लिश में वो ट्री हो जाता है। तो उसी तरह हर सांस्कृतिक संस्कृति में, हर परिवेश में, हर राज्य में अलग अलग भाषा होता है और उसको सीखने के साथ साथ उसको दूसरे कल्चर के साथ कैसा भाषा बुलाया जाता है, कैसे पढ़ाया जाता है, क्या आ, लोग अडॉप्ट करते हैं, उसके साथ जोड़ना चाहिए। और जैसे ऐसे जोड़ा जाएगा तो फिर आप बहुत सारा लैंग्वेज को और बहुत सारा भाषा और जीवन जीने का शैली सीख सकते हैं। One of the current educational topics being debated is what we know as meaningful learning and an individual's ability to apply it in different contexts.
जैसे वर्तमान शैक्षिक विषयों में से एक पर बहस की जा रही है, जिसे हम एक अच्छा सीखने और इसे अलग-अलग संदर्भों में लागू करने की एक व्यक्ति की क्षमता के रूप में जानते हैं। जैसे कोई ज्ञान को जानना और उसे विभिन्न पहलुओं से जोड़ना। जैसे बोलते हैं, ऐसे बताया जाता है किसी टॉपिक के ऊपर में आपको नॉलेज है, जैसे इलेक्ट्रिशियन, वो जानते हैं इलेक्ट्रिक का काम जानते हैं, लेकिन वो अगर एक चीज़ बनाना सीखते हैं, मोटर बनाना, जैसे जनरेटर हो उसको बनाना सीखते हैं, मोटर बनाना सीखते हैं, लेकिन उसके बाद ऐसा नहीं है कि खाली वो जनरेटर और मोटर को रिपेयर कर पाएंगे, लेकिन ओवरऑल अगर इलेक्ट्रिशियन का नॉलेज है, इलेक्ट्रिसिटी रिपेयरिंग करने का नॉलेज है, तो वो बहुत सारा इलेक्ट्रिसिटी रिलेटेड काम कर सकते हैं। जैसे ग्राइंडर ठीक करना, मोटर ठीक करना, आयरन ठीक करना, इस टाइप का काम वो कर सकते हैं। उसी तरह कोई नॉलेज अगर आपके पास है, आपको आपके जीवन में अगर कुछ काम आता है तो आप अपना वही ज्ञान को अप्लाई करते हैं और उसका सॉल्यूशन निकालते हैं। The question is what degree of a significance in learning is depend on the relationship that students are able to build between the new content we teach and their prior knowledge. सवाल यह है कि सीखने में सीखने में सहमत उद्देश्य उस रिश्ते पर निर्भर करती है जो छात्र हमारे द्वारा सिखाई गई नई ज्ञान और उनके पूर्व ज्ञान के विषय में सुझाव और रिश्ता बनाने में सक्षम हो सके। यहाँ पर सवाल होता है जो ज्ञान उनको मिलता है उस ज्ञान को वो पहले तो जो ज्ञान जैसे घर में रहते हैं जितना ज्ञान उनके पास होता है, जब वो छोटे जूनियर क्लास होता है उसके ऊपर सीनियर क्लास को जाना होता है, अगर सिक्स क्लास होते हैं सिक्स क्लास में जितना नॉलेज होता है सेवन क्लास में जब जाते हैं तो सिक्स क्लास का नॉलेज सेवन क्लास में जुड़ा होता है। जैसे नाइन टेंथ का बच्चे होते हैं वो पढ़ाई लिखाई करते हैं, वो नाइन क्लास में जितना पढ़ाया जाता है उसका लिंक टेंथ क्लास तक जुड़ा रहता है। तो ये उनको समझने में बहुत आसान होता है क्योंकि उन पहले उस सब्जेक्ट के ऊपर में उनके पास बहुत सारा नॉलेज है और नया नॉलेज उनके साथ जो मिलता है तो उनको समझने में बहुत आसान होता है। Next, learning is considered meaningful when it is generalizable, functional and durable. जैसे सामान्य, क्रियाशील और टिकाऊ या स्थिर होने पर सीखना अर्थपूर्ण माना जाता है। मतलब जैसे ड्यूरेबल बोला जाता है, जैसे जनरलाइजेबल सामान्यकरण होना चाहिए, सबको समझ में आना चाहिए। फंक्शनल मतलब एक्टिविटी बेस्ड होना चाहिए, प्रैक्टिकल तौर पर होना चाहिए या क्रियाशील होना चाहिए। और ड्यूरेबल का अर्थ होता है टिकाऊ, स्ट्रांग होना चाहिए, एवरलास्टिंग होना चाहिए, कांस्टेंटेबल होना चाहिए, स्थायी होना चाहिए।
Durable means that it is recorded in our long term memory and we can access it at any time. इसका ड्यूरेबल मतलब टिकाऊ जिसको बोला जाता है, ये एक तो स्थिर शिक्षण केवल तभी संभव है जब ध्यान, अभ्यास और दोहराव संयुक्त हो। जब उसको हम लोग पढ़ाने के लिए पढ़ते हैं और उसको ज़्यादा दिन तक याद रखने के लिए प्रयास करते हैं तो उसको हम लोग को कंसंट्रेशन ध्यानपूर्वक देकर सुनना चाहिए, जो सीखे हैं उसको अभ्यास करना चाहिए और उसके साथ साथ बीच बीच में उसका रिपीटेशन होना चाहिए, दोहराव होना चाहिए, जो कि वो आपका दिमाग में हमेशा रह जाएगा। जैसे कंप्यूटर सीखते हैं बच्चे, सीख जाते हैं, अगर उसका प्रैक्टिस नहीं रहता है, बीच बीच में उसको रिपीट नहीं करते हैं, उसमें अगर ध्यानपूर्वक सुनते नहीं तो धीरे धीरे भूलने लगते हैं और वो चीज़ बहुत दिन के बाद देखिए, देखने के बाद पता चलता है कंप्यूटर में, जैसे कंप्यूटर का काम में बहुत सारा चीज़ को अप्लाई नहीं कर पाते हैं, भूल जाते हैं। तो क्योंकि जब एवर लास्टिंग का बात होता है, किस चीज़ को हमेशा के लिए स्थिर या मजबूत बनाना होता है, तो ये तीन चीज़ को साथ लेके चलना होगा, ध्यान, अभ्यास और दोहराव। Next, generalizable means that learning is associated with different context, situations and tasks. Lastly, functional learning means that learning makes us act differently. Generalizable बात होता है जब आ, सीखी गई सभी चीज़ें या विषय को जानना, कार्य करना, दूसरे के साथ बातचीत के माध्यम से या शारीरिक तौर पर जुड़ी होती है, यहाँ उन्हें पढ़ाया जाता है या सिखाया जाता है, तो उसको हम लोग को एसोसिएटेड करते हैं जनरलाइजेबल, सामान्यकरण में बोलते हैं। और जब वो फंक्शनल बात होता है उसको हम लोग को एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, उसको प्रैक्टिकल तौर पर अपने हाथ में करते हैं, काम को सीखते हैं और कर, काम कर कर के सीखते हैं, तो ये होता है फंक्शनल होता है। और जनरलाइजेबल होता है उसको सिंपलकरण होता है, साधारण तौर पर उसको सिंपल करना होता है, सामान्यकरण करना होता है और बहुत इफेक्टिव हो जिसे बच्चे उसको आराम से समझ पाए। Teaching based on these ideas involve understanding the two key characteristics of learning process है। इसमें लर्निंग प्रोसेस में टू विशेषताएं बताया गया है, इससे हम लोग समझने को प्रयास करेंगे जो कि शिक्षण अधिगम प्रणाली कैसा होना चाहिए। Durable learning is only possible when attention, practice, repetition are united. All things learned are either associated with the subject, task, interaction with others, the physical setting where they have been taught. The further transfer of this knowledge to other subject, task, interactions or spaces is not achieved spontaneously and must be taught. First point में बताते हैं, और जो मैंने बात की, ध्यान देना चाहिए, प्रैक्टिस करना चाहिए, रिपीटेशन होना चाहिए।
और देन सेकंड में जनरलाइजेशन में जब होता है तो आपको सब्जेक्ट के बारे में जानना चाहिए और, और उसको बच्चे को टास्क देना चाहिए, स्टूडेंट के साथ इंटरेक्शन कर, करना चाहिए थोड़ा क्वेश्चन एंड आंसरिंग में। तो फिर वहाँ पे प्रेजेंट रहना चाहिए, फिजिकल प्रेजेंट रहना चाहिए, बच्चे रहना चाहिए, ना कि उनको ऐसे बता दिया जाए ओरली या ऐसे इनडायरेक्टली बता दिया जाए, नहीं, उनको प्रेजेंटली प्रेजेंट होकर खुद शारीरिक तौर पर प्रेजेंट रहकर क्लास में पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए और जो टास्क दिया जाता है उसको प्रैक्टिस करना चाहिए। और लास्टली बताया जाता है जैसे किसी चीज़ को अचीव करना होता है, जो शिक्षण हो या कोई प्रैक्टिस करना हो, प्रैक्टिकल करना हो, वो स्पॉन्टेनियसली नहीं होता है, स्वतःस्फूर्त जिसको बोलते हैं, स्वेच्छा से या अनायास से होता ही नहीं। इसके लिए हम लोग को सीखते हैं, उसको अचीव करने के लिए समय देते हैं, उसमें ध्यान देते हैं, उसको प्रैक्टिस करते हैं, उसको खुद लाइफ में अप्लाई करते हैं, फिर उसको समझते हैं, तभी उस शिक्षण का प्रणाली अर्थपूर्ण हो पाता है। नहीं तो ये स्पॉन्टेनियसली कभी नहीं होता है। जबकि सडन कुछ नॉलेज आ जाए, सडन कुछ ज्ञान प्राप्त हो जाए या स्व इच्छा से कुछ हम लोग सीख ला, सीख जाते हैं, वो कभी नॉलेज में नहीं जाता है। वो जब शिक्षण का बात होता है, वो शिक्षण शिक्षा प्राप्त नहीं हो पाता है। उसके लिए खुद को शामिल करना चाहिए, खुद को प्रेजेंट रहना चाहिए, प्रैक्टिस करना चाहिए और नॉलेज गेन करना चाहिए, तभी जाके अधिगम प्रणाली या शिक्षण प्रणाली अर्थपूर्ण हो पाए या सार्थक हो सके। आज हम लोग इस टॉपिक के बारे में डिस्कशन किए। आज इस टॉपिक में और जितना डिस्कशन किए, कुछ और टॉपिक में काल लेके आने के लिए प्रयास करेंगे, जो कि इस अर्थपूर्ण शिक्षण का अधिगम प्रणाली के ऊपर में डिस्कशन कर पाएंगे। और आज के लिए इतना ही है। Thank you.